तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, सर मिस्लीडिंग इन प्रोस्पेक्टस, मिस्लीडिंग का मतलब आपने प्रोस्पेक्टस के अंदर जिसके बेसिस पे आपने मेरी कमपनी के शियर्स खरीदे, उसमें सारी की सारी बाते या कु उस case के अंदर आप तो बेफ़कुब बन गए, आपका तो नुकसान हो गया, आपके तो पैसे loss हो गया, तो ऐसे situation में आप company के खिलाफ क्या क्या कारवाई कर सकते हैं, उन सारी बातों को discuss करने वाले हैं इसमें, तो चलिए सन्थ, हम बात कर लेते हैं misleading के, तो misleading के case के लिए, एक आपको न, case में समझाता हूँ, कि हुता क्या है misleading actual और काफी important है, रेक्स वर्सिस कालियसंट, एक case है, जो कि leading law है, नॉर्मली हुआ क्या, कि जो रेक्स कम्पनी थी, जो कम्पनी थी, कम्पनी ने क्या करा था, कि अपने prospectus में ये बात बोली, कि हमने dividend paid किया है, अगर मैं बोलू कि इसी साल, जो पुराने मेरे shareholder थे, उसको मैंने dividend दिये हैं, इसी साल, आपके prospectus में लिखा है, कि मैं dividend कभी भी fail नहीं हुआ, इस बार भी dividend दिये हैं, covid में भी dividend दिये हैं, हर बार dividend दिये रहा हूँ, तो आपको क्या feel आएगा, आप सोचों को dividend दे रही हैं, तो dividend तो profit से दिया जाता है, तो company में profit होगा ही होगा, ये समझोगे, लेकिन जब actual पता चला एक shareholder को, कि भाईया, इसने जो पूरा पढ़ा और पता किया, तो पता चला कि dividend इसने profit में से नहीं दिया, जो इनके reserve पड़े थे पहले कभी, उसमें से निकाल के दे दिया share issue करने के लिए, और जबकि company को इस साल तो loss हुआ है, अगर मैं बोलू, मेरी company के अंदर इस साल loss हुआ है, investment करो तो आप नहीं करोगे, तो उसने इस बातों को छुपाया, तो उस leading case में court का verdict आया, कि भाईया, ये misleading of prospectus है, और जो भी इसका compensation है, वो सारा दिया जाए, तो fact case का क्या था, यही case मैंने summary करा है, exam में पूछा जाएगा ये case, in the prospectus of the company, it was stated that company has regularly paid dividend, हर बार dividend दे रहा है, और during the last several year when the company actually has been incurred substantial loss, और company had the convert loss into the profit by return back some of the past provision create, कुछ पुराने जो की reserve थे, जब company का दोर अच्छा चलता था, तब के reserve को वो यूज करता था, तो court का verdict आया, कि भाई, इसके अंदर जो फैसला गया, किसके favor में, जो shareholder था, उसके favor में गया, बोला गया, company तुमने तो misleading करा है इसके साथ, खीक है, ये था हमारा misleading, अब sir, misleading prospectus एक और case है, peak versus गुरने की, समझी है, था क्या, अब इस case के अंदर माल लेते हैं, Mr. X को, XYZ Limited Company के अंदर, पता है कि इसके अंदर कुछ इसके prospectus में गड़ बड़ी है, और इसे पता चल गई ये बात, इसने इस company के shares को खरीदा ही नहीं, इसने इस company के shares को नहीं खरीदा, जब इसने इस company के shares को नहीं खरीदा, उसके बाद लेकिन इस company के shares को Mr. A ने खरीद लिया, आव एक्स क्या करता है से कमपनी से ना खरीद कर फेड़े इस शेयर खरीद लेता है और जब कमपनी बाइंडिंग सबह जाता है तो एक्स बोलता है चुल्ष क्य切ote में, तो इस केस में कबेदा उन आप यार आथ स्यर वग्हारी और जो खरीद था तो शेर खरीदेगा उसके लिए यहां पर रेमिडीज अभीलिबल है उसके लिए हम कुछ कर सकते हैं आपने तो इसको सेकिंड मार्केट से मतलब कोई भी शेर नहीं खरीदा गया सेवरल मन्थ अल्टरनेटी पीक परचेस दो हजार शेर कंपनी फ्रॉड कर रखा है तो कोट का वडिक है आप नहीं ले सकते कि चलिए现在 कि कि अविहां पर एक मिस्लीडिंग मिस्लीडिंग के क्या-क्य एफेक्ट हो सकते हैं प्र्Оस्पेक्तस में यहाँ पर क्रिमिनल लाइबिलिटी वगर है भी देखें गे हम क्या-क्या एफेक्ट हो सकता है देखो अब लेमेडीज иссय शेयर होल्डर को जब इससे अफेक्ट होगा तो किस को benefit मिलेगा remedies का मतलब आपके पास क्या तरीके हैं कि अपने चीजों को recover कर पाऊ आपका हो गया नुकसान मैंने जूट बोला तो आपके पास क्या प्रावधान है जैसे किसी ने आपको किसी ने मान लेते हैं कि कोई आपके अगर प्रोस्पेक्टस में मिस्लेडिंग है तो false या फिर false statement या कुछ बाते जूट बताई गई है या omitted भूल उन्होंने लिखा ही नहीं और वो material facts है which amount to be misrepresentation then आपका aggrieved जो व्यक्ति है shareholder उसको remedies मिलेगा क्या remedies है against director के responsible और against company यानि वो दो लोगों से अपना हरजाना मांग सकता है या तो बोले company भाई तू मेरे पैसे दे या उस company के director के against भी case कर सकता है अब company के against केस करेगा तो यहां पर भी दो बाते निकल के आएगी या तो वो बोलेगा भाई है हम share नहीं खरीद रहे हमारे वही पैसे दे दे बात खतम दूसरा हम उससे बोले मेरे damages दे तेरी वजह से मेरे पैसे का काफ़े नुकसान हो गया है तो शियर होल्डर के पास दो remedies है अगेंस company अगेंस director अब बात करते हैं सर liability promoter etc in case of misleading क्या क्या है liability के case में यानि अभी पहले हम देख लेते हैं पर मोटर के अगेंस तो कहता है every person who is directed directed of the company मतलब director every person who is director of the company at the time of issue of prospectus prospectus के time पे जितने भी person prospectus जब बनाया जा रहा था जितने person director थे सभी की liability बनती है उसका payment करने का उससे ले सकता है किसी से भी every person who is authorized या जिसको उन डारेक्टर ने बोला था भाई देख के और अच्छे से बनाई हो to be name and name in the prospectus जिस डारेक्टर का लिखा होगा वो libel है shareholder के पैसे को return करने के लिए समझ रहो हो shareholder के पैसे को return करने के लिए every person who is promoter of the company अगर promoter हो तो भईया promoter तो मेन बंदा यह वो तो लाइबल हो गई होगा और every person who authorized the issue of prospectus यानि अगर व्यक्ति की बात करें उस company को चलाने वाला डारेक्टर है और एक promoter है दूसरा अगर डारेक्टर पर मोटर किसी को power दे दे के भाई तुम कुछ दिनों तक चला तो तीनों घेड़े में आ जाएंगे तीनों में से किसी के against case किया जा सकता है shareholder के खिराब कि मेरे साथ shareholder नहीं कहूंगा investor के खिलाब कि मेरे साथ धोका धड़ी की गई है अब बात करते हैं कि liability director, promoter, etc. in case of misleading तो कोन-कोन से type का liability बनता है सर criminal liability है और civil liability है और एक liability under general law है criminal liability मतलब सर एक तरीके साथ fraud करोगे तो criminal criminal मतलब बदमाश आपने हमेरे साथ धोका धड़ी गया तो से criminal बोलते है civil मतलब आप rule regulation को follow नहीं कर रहे तो civil liability कि सर क्रिमिनल liability section 34 के अंदर है और criminal liability किस-किस के लिए है देखते हैं कहता है where a person issue circulated distributed मेरे hopefully आपको नहीं visual हो तो मैं पढ़ रहा हूं आपको समझ में आ जाएगा criminal liability देखे क्या कहता है वेर आप प्रोस्पेक्टर जो प्रोस्पेक्टर के अंदर ना issue जो किया गया था उसके अंदर circulated उसके अंदर point हो या distributed include any statement which untrue untrue का मतलब जिसमें जूट बाते लिखी हो misleading गुमरा किया गया हो from the contest which include where any inclusive omission of matter likely to mislead मतलब सर कोई भी ऐसी बाते लिखा गया हो जिससे आप misguide हो गये जैसे मैं कहूं कि मेरी कंपरी ने इस फ़र 500 करोड का प्रॉफिट कमाया जब कहसा था ही नहीं कि लॉस में चल रहे थो तो मिस लीड होगे आपको करना ठीक है एवरी परसन हूँ अथ्राइज दा इशू सच प्रोस्पेक्टस विल भी लाइवर अंडर सेक्शन चार सो सेंतालिस चार सो सेंतालिस कंपनी सेक्शन में सारी पैनिल्टी की वने कि कौन कितना देगा कहता है एनी परसन हूँ फांड गिल्टी मतलब जो जो व्यक्ति दोसी पाया जाएगा शेल भी पनीशेबल विद्दा तम कितने साल के लिए या तो छे महीने के लिए भाई या जेल जाओ नहीं तो तुम्हें दस साल के लिए भी ज थोड़ी ना पता था जज ने बुला जा बेटा दस साल के लिए और दूसरा जो अमाउंट उसका नुक्सान हुआ है या फिर उसका थ्री टाइम कि involved fraud within the three time या फिर उसका तीन गुणा आपको देना पड़ सकता है देखें नीचे क्या लिखा हुआ है कंपनी के पास भी कुछ प्रोविशन या फिर मैं कह सकता हूं कि कुछ कहता है देट नोटिंग सेक्शन सेल भी अप्लाइट तो दा पर्सन प्रूवड स्टेट्मेंट ओमीशन आपको प्रूव करना पड़ेगा कि आपके जो भी स्टेट्मेंट था आपको ही इसू किया ग पड़ेगा कि गलत कंपनी है बिलीव देट क्या कहता है देट नथिंग इन दस सेक्शन सेल अप्लाइग कब सेक्शन अप्लाइग नहीं होगा तो दा परसन इव दा प्रूव सच स्टेट्मेंट और मिशन वाज इंमाटेरियल और हैड आपका रिजनेबल ग्राउंड तु टूञें तूड इन्क्लूज़न ओमिशन नेसेसरी मतलब अगर ऐसा कुछ है कि आपका कोई नुकसान नुकसान हुआ ही नहीं तो फिर आपका बोला जाएगा भाई कोई बात नहीं है। हो जाती है गलतियां जैसे बुक है बुक में मिस्प्रिंट हो जाता है आप केस तोड़ी ना कर दोगे भाई हो गया टाइपिंग एरर हो गया जान बूचके नहीं किया गया हो उसके खिलाब आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं सर सीविल लाइबिलिटी सर सीविल लाइबिलिटी क्या होता है कहता है वेर आप पर्सन पूर सिक्यूरिटी अफ दा कंपनी एनी स्टेट्मेंट इंक्लूड ओमीशन हो मतलब बार बार वही है कि अगर प्रोस्पेक्टरस में कोई गरबढ़ी है ता आपकी लाइबिलिटी बन जाती है अगर थिक हैं मिस्लेडिंग के लिए कौन कौन इसके लिए जिम्मेदार होगा सर्ट डारेक्टर होगा पर मोटर होगा अथराइज होगा एक्सपर्ट हो जाएगा और वही punishment आपको मिल जाएगा 6 मैने या फिर 10 साल का और यह liability होगी आपकी जितना amount damage हुआई है उससे 3 गुना यह बताया गया है defense available defense का मतलब अब company के पास भी कुछ अधिकार है कि अगर आपने साथ धोका धड़ी हुआ है तो इस समय सीवा के अंदर आपको सारे काम करने है और shareholder के पास भी right है कि आप defense कैसे कर सकते हैं ठीक है तो defense में देखने क्या कहता है कहता है defense available if a person shew damages liability by the successful आपका pleading and the following defense मतलब आपने कोई case कर दिया सिंपल सी बास समझो ना आपने company के ऊपर क्या कर दिया case कर दिया authority of expert he made statement authority expert whom delivered complete and expert has given concerned withdrawn मतलब के आपने prospectus बनाया लेकिन आप जब market में issue होने वाला था prospectus उससे पहले ही आपने return दे दिया भाई company में fraud हो रहा है मैं जिम्मेदार नहीं हुँआ तो आपके पास मिल गया remedies याने defense कर गया अपने आपको आप reasonable ground कर दो के भाई या मेरा तो नाम डाल दिया गया था रैसे ही डाल दिया था इन्होंने इन्होंने बताए नहीं company ने he had reasonable ground that believing the statement true and did not believe that the true of that time allotment मतलब मैंने जप्रोस्पेक्टस लिखा था तब ठीक था बाद मे ने गड़बड़ी हुई है इसके अंदर तो उसका हम responsibility एक प्रूब करना पड़ेगा correct copy of extract the statement was the correct copy of extract and the official document fact believe that true मतलब मेरे पास जो है यह तो सही लिखी है सारी बाते इसमें किताब में होता है किसी किताब के अंदर कोई amount है किसी में amount हो जाता है मिस्प्रिंट हो गया typing error हो गया दूसरे lot में तो बोलेंगा भही सर यह तो देखो गलती हो गई है ठीक है न consent withdrawn आपने अपना consent withdrawal कर दिया the having the consent become director withdrawal his consent become director before issue prospectus prospectus issue करने से पहले ही बोले भही है मैं जिम्हेदार नहीं हूं मैं नहीं बन रहा जा इसका responsible तो आप उसके इखलाब केस नहीं कर सकते इशू without knowledge आपने इशू किया आपके पास knowledge नहीं था प्रोस्पेक्टस वाज इशू without his knowledge मतलब आपको बताए नहीं आप USA में हो और आपका नाम आप चढ़ा के प्रोस्पेक्टस इशू करती आपको इस concern ही नहीं लिया गया है क्योंकि आज कल डिजिटल Sir liability of the company दो liability है company के लिए और shareholder के पास दो remedies available है shareholder company की liability दो मतलब के shareholder एक तो ये क्या कर सकता है right to resign मतलब बोल सकता है भाई मेरा contract तोड़ दो पैसे और दूसरा हो सकता है कि वो damage का demand कर ले कहता है the shareholder who पर chase share जिसने खरीदा on the basis of misleading prospectus has two rights against the company under the general law general law में दो rights available है right to resign recent का मतलब होता है contract तोड़ देना कि भाई या जो भी contract किया था अब ये contract नहीं valid है कब कब material facts यानि आपको नुकसान तगड़ा हो गया है the statement which include the shareholder to subscribe shares must related to be material facts immaterial नहीं होना चाहिए not an expression in opinion मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको मुझे लग रहा है कि इसके साथ नुकसान होगा इसलिए मेरा contract cancel कर दो कल मुझे लग रहा है तो मारी company बंद हो सकती है ऐसा नहीं हो चुका हो और material के मतलब ऐसी घटना हो जिससे वाके ही फरक पड़ा हो उससे material वो लेंगे कहता है fall representation कहता है the statement which has include any parties subscribe the shares have been untrue and true का मतलब उसमें जूट बाते लिखे गई थी misleading तो बार बार यही बाते दोराई जा रही है बोथ यह दोनों था contest of included तब आप कर सकते हो cancel reliance and इंडियंस शेर होल्डर must have actually rely upon the statement शेर होल्डर ने भई सच में statement यानि उसको पता ही नहीं था have been in आपका induced by the purchase of shares जब shares खरीदा तो बहुत भोला भाली था उसने उसको समझ के सोच के तब share खरीदा था यह माना जाएगा कहता है reasonable time आपको reasonable time के अंदर यह करना ऐसा नहीं पता आपको आप चल गया कि दो साल बाद बोलो भाई मेरे को पता था मिसलेडिंग थी इसमें कांटक्ट कैंसिल कर दो मैं नहीं लेरा आप शेर के प्राइस जब नीचे चले गए तो बोला गए आपके हाथ से मौका निकल गया आपको reasonable time मतलब पता चला तब करते भाई ऐसा थोड़ी होता है तो कहत आपका रिसाइनिंग मस्ट है बिन स्टेट बाई दा शिर्व विदिन रीजनेबल टाइम विफोर दा कंपनी गो लिकुडेशन मतलब लिकुडेशन से पहले कहीं लिकुडेशन के बाद कर रहे हो के भीया मेरे पैसे वापस दितो कॉंट्रेक नहीं बना तो भाई कंपनी अब है लॉस राइट आपको राइट खतम हो जाएगा आप कैंसील नहीं कर सकते पहले जितने भी आपको मिले थे न मौके के आप प्रोस्पेक्टर और कंपनी का आपका जो कॉंट्रेक्ट हुआ है उसको कैंसिल कर सकते हैं अब आपके राइट गए अब नहीं कर पाओगे कब-कब नहीं कर पाओगे जब अन रीजनेबल डिले हो जाए इतना डिले कर दिया बहुत डिले तब नहीं कर सकते हो आपका अफर्मेशन हो जाए वेन दा अलोटी एक्स्प्रेसली इंप्लाइड ली रेटिफाई और वो मतलब एक तरीके से इस तरीके से स्विकार कर ले हाँ यार छोटी मुटी गलती होती है कोई बात नी अभी बोल दिया और बाद में जब कंपनी से खुंदक निकालनी हो बोले नहीं यह बहुत बड़ी गलती थी तुने तो धोका कि ऐसा थोड़ी होता है होता है कई बार ऐसा आप भी जानते हो उस बात को ठ मिला था एक्सप्रेसली और इंप्लाइडली रेटिफाई अडॉप दा कंसर्ट बोलता है ठीक है यार कोई बात नहीं अगला अगर वाइंडिंग अप जाने लग गया तब आप जाओगे के मेरा कॉंट्रेक्ट कर दो तो नहीं है तो यह आप अप अपने राइट्स को खो horns हो गे बोल्ः iteit सब्सक्राइं अब फोडिंग यह एक और फटा फटे कर लें और मैं सिंपल सी बात करता हूँ आप बहुत सी बात क्या है यह इतनी सारी बाते स्फेरी लिख अर सबसे पहले सिंपल सी बात सुनो भाई misleading क्या होता है प्रोस्पेक्टस के अंदर जूटी जानकारी दे देना या आप ऐसा या लिखना भूल गए यानि incomplete information इस पर case study भी था एक ने बोला के भाई हमें हर साल डिविडेंट देता हूं यह बताए नहीं के रिजर्ब से दे रहा है तो केस के अंदर मिस स्टेटमेंट हो जाएगा और आप फिर वो कॉंट्रेट कैंसिल कर सकते हों लेकिन आप primary market से शेर को खरीदना है अगर आपने secondary market से शेर को खरीदा है तो फिर अविलेबल नहीं सिर्फ primary market के लिए यह पीक in şur этप हशन हैं मिस लीडिंग के क्या एफेक्ट हो सकते हैं सर मिस लीडिंग के केस में अप डारेक्टर या кंपणी कंपणी よ not सब्सक्राइब करें अपने हरजाना मांग सकते हो और अप डिरेक्टर से भी मांग सकते हो हरजाना अगर मैं बात करूं क्या जया सकता है जो आपका नुकसान हुआ है या फिर आपने बहुत ज्यादा सकती ही दिखाए तो 6 मेंने या कि अब इसके बाद क्या था कि यहां पर आपके पास criminal liability यह और civil liability क्रिमिनल लाइबिलिटी अगर आप करते ओ तो भी आप जाओगे जेल और जाओगे लंबा छे मैने या फिर दस साल या फिर आप तीन थी टाइमस आप देदो civil liability किसके उपर होगा किसके उपर civil liability भीया company उसके promoter और expert यह तीन में ली यानि promoter वो तो है यह involved उससे recover कर सकते है और डारेक्टर से recover कर सकते है और जो expert था या फिर जानता था इस बात को authorized person था उससे भी किया जा सकता है अगर डारेक्टर इसके अंदर खुद बोल दे कि मेरे को पता ही नहीं था मेरे बीना permission के prospectus हो गया तो बच जाएगा डारेक्टर अगर बोल दे कि भाई prospectus होने से पहले कि मैं बोल रहा हूं कि मैंनी इन्वाल्व होंगा इस प्रोस्पेक्टर में कंपनी वाले इमर्जी चला रहे हैं तो बच जाएगा वह सिंपल सी बात है और अगर करेक्ट कॉपी एक्स्ट्रेक्ट और उसके पास डिरेक्टर ने जो कॉपी देखा था वो सब्सक्राइब लेकिन प्रूफ करना होगा डायरेक्टर को सर लाइबलिटी कंपनी के अगेंस कितनी होती यह थो लाइबलिटी होती है या तो बहां कॉंट्रेक्ट को कैंसल कर दो या फिर आप मेरे पैसे दे दो damages damage क्या वही जितना आपका damage हुआ है वो cover कर सकते हो cancel करने की बात करें तो आपके पास एक तो reasonable time में आपको बता दे ना है कि भाईया मेरे साथ fraud हुआ है material facts होना चाहिए और false statement होना चाहिए reasonable time के अंदर बताना है अगर आपने reasonable time ये सारी चीज़े follow नहीं किये तो आपका हाथ से निकल जाएगा ये आप case नहीं मतलब कि cancel नहीं कर पाऊगे damage तो ले सकते हो लेकिन cancel नहीं कर पाऊगे